शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के तहत प्रत्येक विद्यालय में साफ एवं स्वच्छ पेयजल की व्यवस्था होनी चाहिए, परंतु बड़े अफसोस की बात है कि वाराणसी जनपद के बडागांव ब्लाक के प्राथमिक विद्यालय कोदई में पिछले एक साल से हैंडपंप खराब होने के कारण गुंजा देवी सहित 64 बच्चों को काफ़ी समस्या का सामना करना पड़ रहा है।
हटा पानी पिलो देता।
क्या समस्या है आपके विद्यालय में?
मैडम नल खराब है, पानी गंदा आता है।
तो उससे कुछ नुकसान होता है?
हाँ मैडम, पेट दर्द करने लगता है और पेट पिराने लगता है, उल्टी होने लगता है और मैडम बुखार चढ़ जाता है।
समस्या मैडम पेयजल की है, हैंडपम्प के पानी साफ़ नहीं आता।
तो पानी कहाँ से पीते हैं आप लोग?
अभी तो मजबूरी वहीं से पीते हैं सब बच्चे, हम लोग वहीं पीते हैं। लेकिन रिबोर के लिए कई बार लिखा हमने, कई बार प्रधान को भी सूचना दिया, विभाग को भी लिखा। जब जब सूचना मांगी जाती है कि पानी पीने योग्य है कि नहीं, हम हमेशा लिखते हैं कि नहीं पीने योग्य नहीं है, लेकिन कोई सुनवाई नहीं। अब गंदा पानी पीने का नुकसान तो है ही है, बच्चे प्रायः बीमार हुआ करते हैं, लेकिन उसका दोष हम किसको दें।
कितने दिन से खराब है नल?
विगत 2 सालों से। हैंडपम्प बन जाएगा तो बच्चे शुद्ध पानी पिएंगे, बीमारी से दूर रहेंगे, अनियमित रूप से क्लास नहीं, जो एब्सेंट होते हैं वो एब्सेंट नहीं होंगे।
क्या चाहती हैं आप?
कि नल साफ हो, नल का पानी साफ आए और मैडम पीने के लिए साफ पानी आए।
मैं इस वीडियो को देखने वाले सभी दर्शकों से अपील करती हूं कि वाराणसी जनपद के BSA जिनका मोबाइल नंबर 9453004187 है, इस पर कॉल करके दबाव बनाएं ताकि इन बच्चों की समस्या दूर हो सके। मैं Babita Maurya, जौनपुर, Uttar Pradesh से IndiaUnheard के लिए।